कहानी की सुरुवात में हम समुद्र में एक बड़े से सिप को देखते हैं जिसका एक कर्मचारी सिप के बॉटम में कैद एक बड़े से सार्क को खाना खिलाता है और साथ में वो उस सार्क को एक सीरम भी लगाता है जिससे उस सार्क की आखे पीली हो जाती है अगले सीन में हम एक छोटे से सार्क को देखते हैं जो समंदर में खाने की तालास में भटक रहा था और तब ही उसे कुछ खाने का सामान दिखाई देता है और वो उस खाने का पीछा करते हुए उस बड़ी सी सार्क के पास पहुँचता है जो सिप में कैद थी दरसल वो जिस खाने का पीछा करके यहां पहुचा होता है वो इसी बड़ी सार्क के खाने का कुछ अंस होता है इसके बाद वो बड़ी सार्क उससे खुद को आजाद करने को कहती है और बदले में वो उसे धेर सारा खाना देने का वादा करती है इस बात पर वो छोटा सार्क मान जाता है और वो उस बड़ी सार्क के पिंजरे का दरवाजा खोल देता है दरवाजा खुलते ही बड़ी सार्क पिंजरे को तोड़ कर खुद को आजाद कर लेती है इसके बाद वो बड़ी सार्क बोलती है कि मेरा बदला लेने का समय आ गया है और वो उस चोटी सार्क के साथ वहां से निकल पड़ती है अगले सीन में हम पिंक कलर की एक चोटी मचली को दिखते हैं जिसका नाम पी होता है वो किसी से जान बचा कर भाग रहा होता है और भागते भागते वो एक चोटी सी चटान के पास जाकर रुख जाता है तभी एक बड़ी सी परचाई उसकी तरफ बढ़ती है लेकिन ये कोई बड़ी सार्क नहीं बलकि पी का बेटा होता है दरसल पी अपने बेटे के साथ खेल रहा होता है और ये दोनों खूब मस्ती करते हैं इसके बाद पी अपने बेटे के साथ वहाँ से आगे बढ़ जाता है जहां उसे एक केकडा मिलता है जिसका नाम पीयरे होता है जो वहां के चटान पे खड़ा होकर उनके इलाके के निगरानी कर रहा होता है कुछ आगे बढ़ने पर उन्हें एक नीली मचली मिलती है ये पी की मा होती है जो पी और उसके बेटे से मिलकर बहुत खोस होती है वहाँ से कुछ आगे बनने पर उन्हें एक नीली और एक तीन आख वाली मचली मिलती है जो पास के गुपा में घूमने के लिए जा रहे होते हैं ये सुनकर पी का बेटा उन लोगों के साथ चलने को कहता है लेकिन पी उन के साथ जाने से मना कर देता है क्योंकि उसने आज अपनी पत्नी केंड्रिया को वादा किया था कि वो उसे बाहर घूमने के लिए ले जाएगा इसलिए वो अपने बेटे को उन लोगों के पास ही छोड़ कर वहाँ से निकल जाता है दूसरी तरफ हम उस बड़ी सार को देखते हैं जिसका नाम ट्रॉय होता है वो पी के इलाके में आ जाता है और अपनी साथ वाली छोटी मचली से कहता है कि उसे यहाँ पर पंदरह सो से भी ज़्यादा अलग-अलग नसल की छोटी मचलीयों की गंद आ रही है जिनका सिकार करके उसे बहुत मजाएगा इसके बाद वो अपने दोस्तों के पास जाता है और उनके साथ मिलकर पी के इलाके के उपर हमला करने का प्लैन मनाता है ट्रॉय की बाते सुनकर उसके दोस्त बहुत खुश होते हैं दूसरी तरफ हम पी को देखते हैं जो अपनी पत्नी केंडरिया के साथ इंजॉय कर रहा होता है यहाँ पर उसकी पत्नी पी को बताती है कि बेसक उन लोग ने ट्रॉय से चुटकारा पा लिया है लेकिन फिर भी उसे दिखाना होगा कि एक छोटी मचली भी बहुत कुछ कर सकती है और उसे चोटी मचलीयों को लीड करना चाहिए ताकि वो आने वाली मुसीबतों का सामना खुद कर सके अगले सीन में हम देखते हैं कि ट्रॉय अपने साथियों के साथ तेजी से पी के इलाके की तरफ बढ़ रहा होता है तभी वो केकड़ा जिसका नाम पीरे होता है वो ट्रॉय को अपने साथियों के साथ आता हुआ देख लेता है और वो ये बाते सभी को बता देता है ये खबर सुनते ही सब परिसान हो जाते हैं और अपनी जान बचाकर इधर उदर भागने लगते हैं लेकिन जब ट्रॉय अपने साथियों के साथ पी के इलाके में आता है तो वो आगे नहीं जापाता है क्योंकि जहां पी छोटी मचलियों के साथ रहता है उस जगा और समंदर के बीच में चट्टानों की एक दिवार होती है जिसे ट्रॉय पार नहीं कर सकता है इसलिए मजबूरी में उसे वहाँ से वापस जाना पड़ता है वही दूसरी तरफ हम पी को देखते हैं जो ट्रॉय को अपने इलाके में देखकर बहुत परिशान होता है तब ही वहाँ पर एक कच्छु आता है वो ट्रॉय से कहता है कि वो यहाँ से चला जाए और उन छोटे जीवों को अपनी जिन्दगी जीने दे इस पर ट्रॉय बोलता है कि वो लोग अब उससे नहीं बच सकते क्योंकि चार दिन बाद समंदर में जोआर आने वाला है जिससे समंदर का पानी का लेवल बढ़ जाएगा तब वो उन लोगों पर हमला करेगा और तब उन्हें ये चट्टान की दिवारे भी नहीं बचा पाएगी इसके बाद वो अपने टेल से चट्टान पर एक जोरदार वार करता है जिससे चट्टान से पत्थर गिरने लगते हैं और कच्वे को अपनी जान बचा कर भागना पड़ता है और धमकी देने के बाद ट्राय वहाँ से चला जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि सभी मचलियां पूरी तरह से डरी हुई है तभी वहाँ पर कच्वे के पास जाता है कच्वे के पास जाता है कि वह चिंता ना करे इस समस्या का भी कोई ना कोई हल तो जरूर निकलेगा इस पर पी कहता है कि ये कैसे संभव है चार दिन में जुआर आने वाला है और वो अकेला ट्राइ को कैसे रोक पाएगा इस पर कच्छुवा बोलता है कि तुम अकेले कहा हो तुम्हारे पास तो तुम्हें चाने वाली की पूरी फौज खड़ी है वो तुम्हारी बातों को मानते हैं और उन्हें जरूरत है एक सही कैप्टन की और वो तुम हो तुम अगर इन्हें ट्रेनिंग दोगे तो ये युद्ध के मैदान में तुम्हारे साथ जरूर देंगे कच्छुवे की बात मान कर पी सभी छोटे छोटे जीवों को ट्रेनिंग देना सुरू कर देता है अब एक दिन ट्रेनिंग देने के दोरान एक समुद्री साप इने देख लेता है और वो इस बात को Troy को बता देता है ये बात जब Troy को पता चलती है तो वो एक प्लैन मनाता है वो उस मचली को जिसने उसे उसके पिंजरे से चुड़ाया था उसे माने के लिए उसका पीछा करने लगता है और वो भागते भागते पी के इलाके में आ जाती है जहां Troy नहीं आ सकता और जब पी ये सब देखता है तो वो उस चोटी मचली को अपने साथ रहने दे देता है और इस परकार Troy का प्लान काम्याब हो जाता है और अब पी के बीच में Troy का एक आदमी होता है जो उनकी पलपल की हर कवर Troy को देता रहेगा इसके बाद हम देखते हैं कि पी सभी छोटे जीवों को युद्ध अब्यास करा रहा होता है लेकिन कोई भी खुद पर अच्छे से कंट्रोल नहीं कर पा रहा था और इसी दोरान एक मचली वहां खराब पड़े पंडूबी के अंदर चली जाती है और अगले हिपल पंडूबी में से एक मिसाइल निकलती है जो पास के एक चट्टान से टकराती है जिससे एक जोरदार बलाश्ट होता है लेकिन खुसकिस्मती से इस दुरगटना में किसी की जान नहीं जाती है अब यहां पर वो मचली जिसको ट्रॉय ने जैसुसी के लिए भेजा था जिसका नाम रौनी होता है वो धीरे धीरे सभी जीवों को अपनी चिकनी चुपडी बातों में फसाना सुरू कर देता है और देखते ही देखते वो सबका फेवरेट बन जाता है अब एक दिन जब पी सभी को ट्रेनिंग दे रहा होता है तबी वहां पर रौनी आता है जो P से कहता है कि सभी जीवों के पास अलग-अलग सकतिया है तो क्यों ना एक प्रोग्राम का आयोजन किया जाए जिसमें सभी जीव अपने अपने टैलेंट का परदर्शन करेंगे और इस परकार सभी को अपने पावर्स के बारे में पता भी चल जाएगा और उसे ट्रेनिंग देने में आसानी होगी रौनी का ये प्लैन सबको बहुत पसंद आता है इसके बाद एक प्रोग्राम का आयोजन होता है जिसमें सभी जीव अपने अपने टैलेंट का परदर्शन करते हैं वहीं दूसरी तरफ रौनी ये सारी बात है ट्रॉइक को भी बता देता है रौनी की बात सुनकर ट्रॉइ बहुत खुस होता है और कहता है कि ऐसे ही कुछ दिन और वो उन लोगों को फसा कर रखे उनका काम बस होने ही वाला है अगले सीन में हम पी की वाइफ केंडरिया को देखते हैं जो पी से कहती है कि अब तुम मेरे साथ नहीं रहते इस पर पी कहता है कि उसे पूरे इलाके की रच्छा करनी है और ट्रॉय एक बर फिर से उसे हासिल करने की कोसिस भी कर रहा है यह सुनकर केंडरिया कहते है कि ठीक है उसे उस पर पूरा भरोसा है वो जरूर अपने मकसद में काम्याब होगा उधर रॉनी सभी छोटे जीवो का ओडिसन ले रहा होता है जहांपर सारे जीव जीवो गरीब काना में दिखा रहे थे वहीं पी अपने कुछ दोस्तों के साथ उस पुरानी पंडूबी के अंदर होता है जो अपने खास दोस्तों के साथ मिलकर उस पुराने पड़े जाल की मदद से एक ट्रैप बनाने की कोसिस कर रहा होता है ताकि वो ट्रॉय को इसमें फसा सके यहां पर पी का बेटा अपने एक साथी के साथ वहाँ पर आ जाता है इसके बाद यह सब मिलकर ट्रैप बनाने की कोसिस करते हैं ट्रैप बनाने के दोरान इन्हें बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है लेकिन यह हार नहीं मानते वहीं दूसरी तरफ रॉनी अब्वी छोटे जीवो का ओडिसन ले रहा होता है अगले सीन में हम पी को देखते हैं जो केंडरिया से मिलने जाता है केंडरिया पी से मिलकर बहुत खुस होती है और कहती है कि तुमने देखा कि ओडिसन में सभी कितने खुस थे उसने आज तक इन सब को इतना खुस कभी नहीं देखा इस पर पी कहता है कि ये सब तो ठीक है लेकिन उसे इस बात पर भी ध्यान देना चाहिए कि ट्रॉय उन पर हमला करने आ रहा है और उन्हें लड़ने की तहियारी करनी चाहिए लेकिन तबी रॉनी पी की बात बीच में काट कर कहता है कि कल आडिसन का अंतिम दिन है और उसे लगता है कि उसे इन फालतो बातों पर ध्यान नहीं देना चाहिए ये सुनकर कैंट्रिया भी रॉनी का समर्थन करती है और कहती है कि हाँ उन्हें भी अब प्रैक्टिस करने के लिए चलना चाहिए यहाँ पर सारे जीव अब रॉनी का समर्थन कर रहे थे इस बात से पी दुखी होकर वहाँ से चला जाता है और वो सीधा अपने गुरू कच्वे के पास जाता है वो उससे कहता है कि अब वो अकेला पढ़ चुका है उसने उन्हें सिखाने की पूरी कोसिस की लेकिन कोई फाइदा नहीं उसे विश्वास नहीं हो रहा कि केंड्रिया रौनी का साथ दे रही है इस पर कच्वा बोलता है कि कोई बात नहीं समय के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा इसके बाद वो पी को एक जादोई ड्रैगन दिखाता है और कहता है कि अगर तुम इसे कंट्रोल कर लो तो तुम पूरे समुद्र पर राज कर सकते हो लेकिन एक असली लीडर ही इसे कमांड दे सकता है ये देखकर पी पूरी तरह से हैरान हो जाता है इसके बाद पी वहाँ से सीधा उस जगा पे आता है जहां पर उसने ट्रैप बनाया होता है वह ट्रैप को बहुत मुस्किल से किसी तरह एक्टिवेट कर देता है और अपने दो करीबी साथियों को ट्रैप की रखवाली करने के लिए बाहर तैनात कर देता है और उन्हें सक्त हिदायत देता है कि कोई भूल कर भी उस रेट क्लिफ को ना चुए लेकिन वहाँ पर रौनी छुपकर पी की सारी बाते सुन रहा होता है और वो यह सारी बाते ट्रॉय को जाकर बता देता है जिस पर ट्रॉय कहता है कि तुम किसी भी तरह से उस ट्रैप को बरवात कर दो नहीं तो वो उसे जिन्दा नहीं छोलेगा इसके बाद रौनी वहाँ से निकल जाता है तब ही रास्ते में उसे एक मचली मिलती है जो बहुत डरी हुई थी और वो उसे लेकर समुद्र के सता पर आती है जहां वो रौनी को एक सिप को दिखाती है सिप को देखकर रौनी कहता है कि डरने की कोई बात नहीं है एक दिन हम इंसानों को भी अपना डांस दिखाएंगे इसके बाद वो सभी जीवों को इकटा करता है और कहता है कि आज आज आडिसन का फाइनल दिन है जो भी उस गुफा से रेड क्लिफ को सबसे पहले लाएगा वही विजेता होगा रौनी की ये बाते सुनकर सभी जीवों तेजी से गुफा की तरफ बढ़ने लगते है दरसल रौनी इसी बहाने से पीके बनाए गए ट्रैप को बरबाद करना चाता था अब सभी जीवों गुफा के अंदर चले जाते हैं और रेट क्लिफ को लेकर वहाँ से निकल जाते हैं यहाँ पर पी के लोग इने रोकने की पूरी कोसिस करते हैं लेकिन वो ऐसा करने में असफल रहते हैं अगले सीन में हम रौनी को देखते हैं जो सभी जीवों को डांस अश्टेप सिखा रहा होता है तब ही वहाँ पर पी आ जाता है जो रौनी से कहता है कि तुमने ये क्या किया तुमने जाल को पूरी तरह से बरवात कर दिया अब उन पर कभी भी हमला हो सकता है वो कहता है कि वो यहाँ कर सबको उनके मकसद से भटकाने की कोसिस कर रहा है और उसे लगता है कि अब उसके जाने का समय हो चुका है ये सुनकर केंड्रिया बोलती है कि ये कहीं नहीं जाएगा और इस पर उन सबको पूरा भरोसा है कि वो उनका दुस्मन नहीं है और अगर उसे इससे दिक्कत है तो वो यहां से चला जाए ये सुनकर पी पूरी तरह से तूट जाता है और वो वहां से चला जाता है दूसरी तरफ हम रॉनी को देखते हैं जो ट्रॉय के पास जाता है और उससे कहता है कि तुम्हें जल्दी करना होगा क्यूंकि पी को उस पर सक्ख हो गया है इस पर ट्रॉय कहता है कि तुम चिंता मत करो, तुम बस उन लोगों को नाच गाने में फसा कर रखो, आगे वो देख लेगा कि उसे क्या करना है, इसके बाद हम पी को देखते हैं, जो कच्छवे के पास जाता है, लेकिन कच्छवा एक जादवी दुनिया में चला गया था, अब एक दिन रॉनी केंड्रिया को डांस सिखाने के बहाने चट्टान के उस पार ले जाता है, और वो उसे ट्रॉय के हवाले कर देता है, लेकिन तब तक रॉनी को भी समझ में आ जाता है, कि वो ये सब सही नहीं कर रहा है, उधर पी कच्छवे से कहता है कि इस समय उनकी ह बहुत खराब है, कल ट्राय उन पर हमला करने वाला है, और अभी तक उनके पास कोई योजना नहीं है, तब ही वहाँ पर दो मचली रोनी को पकड़ कर लाते हैं, और वो रोनी की पूरी असलियत पी को बता देते हैं, रोनी के असलियत जानकर पी बहुत गुस्ता होता है, ये अपने ट्रैप को एक बार फिर से बनाते हैं, और किसी तरह केंडरिया को ट्राय के चंगुल से छुडाने की कोसिस करते हैं, लेकिन इससे पहले की पी केंडरिया को ट्राय के चंगुल से बाहर निकाल कर वहाँ से भागता, वहाँ पर ट्राय के साथ ही आ जाते हैं, जो वो उनका लीडर है तब ही वहाँ पर ट्रॉय आ जाता है जो रौनी को एक बार में ही खा जाता है अगले सीन में हम पी को देखते हैं जो केंड्रिया को लेकर अपने इलाके में पहुंच जाता है वहीं दूसरी तरफ हम कच्छवे को देखते हैं जो धदकते लावों के बीच में से होते हुए एक बड़े से आग की गहरी खाई के पास पहुंचता है और वो उस खाई में छलांग लगा देता है दूसरी तरफ हम ट्रॉय को देखते हैं जो अपने लोगों के साथ मिलकर पी पर हमला कर देता है और वो एक एक करके सभी को माना सुरू कर देता है और ए पीछे से हमला करके कश्वा को नीचे गिरा देता है जिससे उसके हाथ से ड्रैगन का कंट्रोल छूड़ जाता है अब ट्राई और उन सारे छोटे जीवों के बीचे एक खतरनाक युद्ध होता है और इसी फाइट के दौरान ट्राई पीका पिछा करते हुए उस गुफा तक पहुंच जाता है और वहाँ वो पीके द्वारा बनाये गए ट्रैप में बुरी तरह से फस जाता है और ट्रैप के एक जोरदार जटके के साथ वो एक जहाज के ऊपर आकर गिरता है और जब जहाज का कैप्टन ट्राई को देखता है तो वो ट्राई को फिर से एक बार वही सीरम लगा दिता है जिससे ट्राइ की आंके फिर से पीली हो जाती है और वो दद के मारे वहीं फड़ फड़ाने लगता है वहीं पी अपनी पतनिक इंडिया को वापस पाकर बहुत खुस होता है और सभी छोटे मचलियं ट्राइ से पीछा शूटने पर बहुत खुस होती है और इसी के साथ ये मूवी यहीं कत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक एंड सेर द वीडियो और प्लीज सिब्सक्राइब तो माई चैनल और प्रेस्ट बेल इकन